नमस्कार, आपका स्वागत है Raaznama Tv पे। मैं पूनम आपके साथ। आलिया भट्ट का एक डीप फेक वीडियो social media पर वायरल हो रहा है। सबसे पहले Animal actress Rashmika Mandanna deep fake video viral होने से सुर्खियों में आई थी। उनका डीप फेक वीडियो बनाने वालों के खिलाफ शिकायत दर्ज कर जांच शुरू हो चुकी है। अब आलिया का फेक वीडियो आने से फिर एक बार एआई टेक्नोलॉजी को क्रिटिसाइज किया जा रहा है। सामने आए आलिया भट्ट के डीप फेक वीडियो में एक लड़की white and blue floral dress पहने बोल्ड पोज देती नजर आई। वीडियो में इतनी सफाई से एआई टूल की मदद से आलिया का चेहरा इस्तेमाल हुआ है कि एक नज़र में वो लड़की आलिया भट्ट ही लगती है। हालांकि उसके एक्शन और बॉडी पोस्चर से अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि वीडियो फेक है। फिलहाल वीडियो में नजर आई असल लड़की की कोई पहचान नहीं हो सकी। डीपफेक वीडियो में आलिया की तरफ से भी कोई रिएक्शन सामने नहीं आया है। हाल ही में रश्मिका मंदाना का एक डीपफेक वीडियो वायरल हुआ था। वीडियो वायरल होने के बाद अमिताभ बच्चन, मृणाल ठाकुर, नाग चैतन्य जैसे कई सेलेब्स उनके सपोर्ट में उतरे थे। मामला बढ़ने कुछ समय बाद उस लड़की ज़ारा पटेल की पहचान की गई, जिसकी बॉडी में रश्मिका का चेहरा इस्तेमाल कर डीप फेक बनाया गया था। उस लड़की ने इस मामले में सफाई देते हुए कहा था कि उन्हें अपने वीडियो का गलत रूप से इस्तेमाल किए जाने की कोई जानकारी नहीं थी। कुछ समय पहले काजोल का एक वीडियो वायरल हुआ था, जिसमें वो कपड़े बदलती दिखी थी। फैक्ट चेक में सामने आया कि वो एक डीप फेक वीडियो था, जिसे एक इन्फ्लुएंसर ने जून में बनाया था। इसी के साथ बने Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।